देखिए टॉपिक क्या है, Friction on an inclined plane, यानी कोई inclined plane है, उस पर एक बॉडी रखी हुई है, उस पर Friction लग रहा है। अब कैसे लगेगा, क्या लगेगा, बात की बात है। उस पर एक डेफिनेशन आ रही है angle of repose. ज़रा देखने की कोशिश करें क्या है ये लफड़ा। देखो, हमने कहा ये एक inclined plane है, झुका हुआ प्लेन है, ठीक है, और हमने कहा ये थीटा एंगल से झुका हुआ है, यानी रफ सरफेस है, यानी चिकना सरफेस नहीं है, ठीक है। और इसके ऊपर एक बॉडी रखी हुई है ऐसे, तो बॉडी का वेट किधर काम करेगा? देखो पहली बात तो ये सरफेस पे रखी है ना बॉडी, तो इसका वेट तो बिल्कुल डाउनवर्ड काम करेगा, वर्टिकली डाउनवर्ड। लेकिन बॉडी जब सरफेस पे रखी होती है तो सरफेस का नॉर्मल रिएक्शन फोर्स वो हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर होता है, तो बिल्कुल ये परपेंडिकुलर काम करेगा सरफेस के परपेंडिकुलर, तो ये रिएक्शन फोर्स हो गया। ये एंगल कितना होगा? अब ये एंगल निकालने के लिए देखिए ध्यान से, उसमें गंदगी नहीं करेंगे। देखो ये सरफेस था, ये सरफेस का एंगल थीटा था, ये एक बॉडी थी, ठीक है, ये आपने कहा नॉर्मल रिएक्शन, तो ये पूरा एंगल 90 डिग्री का हुआ, हुआ ना। ये बॉडी का वेट एक्ट कर रहा है थीटा, तो ये एंगल कितना 90 हो गया, ये एंगल कितना हो गया, ये 90 होगा, मतलब ये भी 90 होगा, ये भी 90 होगा, ये 90 में थीटा होगा। अच्छा, यहाँ से लेकर के यहाँ तक कुल एंगल कितना है 90, उसमें इतना है 90 माइनस थीटा, तो ये कितना बचा, थीटा होगा, तो ये थीटा आएगा, यानी ये वाला एंगल कितना होगा, थीटा होगा। अब देखिए इस बॉडी के फोर्सेस जो वेट है ना, इसके ज़रा कंपोनेंट देखिए। बॉडी का जो एमजी है उसका थीटा से लगा हुआ कंपोनेंट क्या होगा, एमजी कॉस थीटा, और एक परपेंडिकुलर कंपोनेंट क्या होगा, एमजी। अब बताइए अगर बॉडी इस पर स्लाइड कर रही हो, स्लिप कर रही हो, हम कोई फोर्स नहीं लगा रहे हैं, तो किस फोर्स की वजह से स्लाइड, स्लाइड करेगी? यहाँ पर कौन सा फोर्स है जिसकी वजह से बॉडी स्लाइड करेगी? ध्यान से देखिए वहाँ पर भाई, ग्रेविटेशन कुछ सब कुछ डायग्राम में क्लियर है ना, वो हवा में क्यों बात कर रहे हो। वहाँ देखिए सरफेस के पैरेलल कौन सा फोर्स लग रहा है जो कि नीचे खींच रहा है, कौन सा फोर्स इस बॉडी को नीचे खींच रहा है, दिख रहा है सामने यहाँ पर, आर बॉडी को नीचे खींच रहा है, ये वाला फोर्स नहीं दिख रहा तुमको, ये किधर काम कर रहा है? सरफेस के डाउनवर्ड काम कर रहा है ना, तो ये बॉडी को नीचे खींचेगा। अब जरा देखिए, हमने कहा angle of repose क्या होता है, सावधान। एक बॉडी हमने ली, ऐसे सरफेस पे रख दी हमने, ठीक है, और सरफेस थोड़ा सा रफ है, क्या बॉडी गिर जाएगी? अगर इसको घुमाते जाएँ, मतलब इस प्रकार से उठाते जाएँ, तो एक ऐसा एंगल आएगा कि बॉडी जस्ट अबाउट स्लाइड हो जाएगी। उसी को angle of repose कहते हैं। यानी वो मिनिमम एंगल थीटा जब बॉडी जो है जस्ट अबाउट टू स्लाइड की कंडीशन हो, यानी कि लिमिटिंग इक्विलिब्रियम में हो, उस कंडीशन में बॉडी का स्लाइड नहीं हो रही है, बॉडी स्लाइड होने ही वाली है, अब फिसली कि तब फिसली, ठीक है। तो उस कंडीशन में ये बताइए बॉडी का जो फ्रिक्शनल फोर्स होगा वो किधर काम करेगा? डायग्राम में क्लियर है, डायग्राम से देखिए, हैं, यानी अपवर्ड काम करेगा, तो Friction ऊपर की ओर काम करेगा, एफ एस। क्या बॉडी खिसक रही है? जस्ट अबाउट स्लाइड है ना, यानी कि एम जी साइन थीटा किसके इक्वल है? एफ एस के, और इसी एंगल को कहते हैं angle of repose. तो इस डायग्राम को मतलब समझ में आया? ये मिनिमम एंगल होता है जब बॉडी जस्ट इक्विलिब्रियम कंडीशन में हो, जस्ट अबाउट टू स्लाइड की कंडीशन में हो, ठीक है। मतलब अभी भी नेट फोर्स बॉडी पे जीरो काम कर रहा है, लेकिन जरा सा भी थीटा अगर बढ़ा दोगे तो बॉडी नीचे की ओर गिर जाएगी, ठीक है। इसको angle of repose कहते हैं। तो जरा डेफिनेशन लिखिए, it is the minimum angle, ये आपको डेफिनेशन चाहिए ना, angle of repose. It is the minimum angle that, it is the minimum angle that an inclined plane makes with the horizontal. क्या लिखा? That an inclined plane makes with the horizontal when a body placed on it, when the body placed on it is just about to slide, is just about to slide. Definition में लिखा है it is, it is मतलब किसके बारे में बात कर रहे हैं हम? Angle of repose. तो डेफिनेशन आप अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब बताइए बॉडी पर नेट फोर्स कितना काम कर रहा है? जीरो काम कर रहा है ना, यानी body is already in equilibrium. तो इन इक्विलिब्रियम, इन इक्विलिब्रियम, इक्विलिब्रियम देखो आर कौन बैलेंस कर रहा है? एम जी कॉस थीटा। तो R is equal to M G cos theta, और एफ एस किसके इक्वल है? एम जी साइन थीटा के। F S is equal to है एम जी। हमको निकालना क्या है? हमको angle of repose निकालना है, ठीक है, यानी आपको थीटा निकालना है। तो दोनों इक्वेशंस को क्या कर दिए? डिवाइड कर दीजिए। तो dividing equation one and two, Dividing equation one and two, हमने डिवाइडिंग इक्वेशन वन बाई टू नहीं लिखा है, हमने ये कहा इक्वेशन वन और टू को डिवाइड करना है। जिसको चाहे आप ऊपर लिखिए, किसको ऊपर लिखेंगे हम? थीटा निकालने के लिए किसको ऊपर लिखें? थीटा हमेशा टाइन के, टेन के फॉर्म में आता है, तो साइन को ऊपर लिखेंगे तो इधर तो आ जाएगा आपका F S upon R is equal to M G sine theta upon M G cos theta. M G M G cancel हो गया। हमने कहा था, शायद ना भी कहा हो, अभी कह रहे हैं कि आपको आर जो है ना वो हटाना पड़ता है कहीं ना कहीं से, क्योंकि आर एक रिएक्शनरी फोर्स है, ठीक है, आर को हटाना पड़ता है। तो एफ एस की वैल्यू आपने पढ़ी कुछ, याद करिए, म्यू एस इंटू आर, यानी एफ एस को क्या लिख सकते हैं आप, mu S into R. Mu S क्या होता है, हैं वैसे क्या होता है ये, नहीं, वो तो यहाँ आ रहा है। जैसे म्यू एस को क्या बताया गया था, कोफिशिएंट ऑफ Friction. तो यानी कि आपने प्रूफ कर दिया कि tan theta is equal to mu S, यानी जो angle of repose होता है वो आपका को-, उसका जो टेंजेंट होता है वो कोफिशिएंट ऑफ Friction के बराबर होता है। ठीक है, नोट करिए कि आप angle of repose की डेफिनेशन क्या दे सकते हैं, तो आप कहेंगे the tangent of angle of repose, वो तो डेफिनेशन हो गई वहाँ पर। मैथमेटिकली हम देखें कि tangent of angle of repose is equal to the coefficient of static friction. तो लिख लीजिए दस, दस the coefficient of static friction, the coefficient of static friction is equal to the tangent of the angle of repose. Tangent का मतलब tan theta, tangent of the angle of repose. अब एक यहाँ पर नोटिंग लगा लीजिएगा, हम angle of Friction की अब बात करेंगे। angle of Friction को हमने किससे इंडिकेट किया था, थीटा एस से, ठीक है। एक नोटिंग लगा लीजिएगा, देखो theta, theta S, alpha phi ये आपके मानने पर है, आप क्या मान रहे हैं। इफ इसे जो आपने अभी मा-, निकाला है ना, mu S is equal to tan theta निकाला है ना, इसको इक्वेशन वन डाल दीजिए। If theta S is the angle of friction, angle of friction, तो हमने इसके पहले बताया है कि tan theta S is equal to किसके इक्वल होता है, म्यू एस के इक्वल होता है ना, और टेन थीटा भी किसके इक्वल होता है, म्यू एस के इक्वल होता है। तो by equation one and two, by equation one and two Tan theta is equal to किसके आ रहा है, tan theta S के आ रहा है ना, यानी theta is equal to theta S. यानी कि जब बॉडी लिमिटिंग इक्विलिब्रियम में है, लिमिटिंग इक्विलिब्रियम मतलब जस्ट अबाउट टू स्लाइड की कंडीशन में है, उसमें एंगल ऑफ Friction और angle of repose आपस में सेम होते हैं, ठीक है। मतलब क्या हुआ, देखिए अगर हम एंगल ऑफ Friction को यहाँ दिखाना चाहें तो angle of Friction हमने क्या बताया था, क्या होता है, हमने कहा था रिएक्शनरी फोर्स और फ्रिक्शनल फोर्स, इन दोनों का एक रिजल्टेंट होगा, ठीक है, ये बनाना नहीं है आपको। और ये रिजल्टेंट जो है ना, वो जो इससे एंगल बनाता है उसी को कहते हैं angle of Friction. तो ये angle of Friction किसके इक्वल होगा, इसके इक्वल होगा, ठीक। वैसे भी देख लो, ये आ-, इसको अगर सीधे इसको बढ़ा दीजिए, इसको ये वाली लाइन ऐसे बढ़ा दीजिए ऐसे, ठीक है, तो ये वाला एंगल इक्वल हो रहा नहीं हो रहा है, तो इसको ये थीटा है, सो ये थीटा है। वैसे ही इससे मतलब नहीं है, डायग्राम नहीं बनाना आपको, समझाने के लिए हम बता रहे हैं, समझ में आ गई बात। तो नीचे लिख लो, thus the angle of Friction is equal to angle of repose, angle of Friction angle of repose के बराबर होता है। यानी अगर आपको angle of Friction दिया हो और angle of repose पूछ रहा हो तो वो आपस में सेम हो जाएँगे, ठीक है। अब देखिए जब कोई बॉडी चलती है तो उस पर फोर्स लगता है, उस पर फ्रिक्शनल फोर्स लगता है। वो कैसा Friction होता है, kinetic friction. तो कितने प्रकार के kinetic friction होते हैं, तो नेक्स्ट है types of kinetic friction, types of kinetic friction. देखो बॉडी या तो रोटेट करेगी या तो स्लाइड करेगी, दो ही होता, हो सकते हैं। तो दो होते हैं। नंबर वन लिखिए sliding friction, number one sliding friction मतलब जब कोई बॉडी किसी सरफेस पे स्लाइड करती है, स्लाइड मतलब खिसकती है, तो इसकी डेफिनेशन चाहो तो लिख लो, चाहो अपनी भाषा में लिख सकते हो ना। लिखिए sliding friction, when a block slides over a surface, when a block slides over a surface then the friction between their contact surfaces, then the friction between their the connect, eh, तो क्या लिखें, between their contact surfaces is called sliding friction, sliding friction, ठीक है। तो पहला तो हो गया आपका स्लाइडिंग Friction, स्लाइडिंग Friction. अगला आपका है रोलिंग Friction, रोलिंग Friction. देखो बॉडी रोल भी करती है Friction की वजह से, जैसे अगर Friction नहीं होगा तो बॉडी रोल नहीं करेगी, और रोल मतलब लुढ़कना होता है, ठीक है। जैसे मान लिया गाड़ी है और गाड़ी कभी कीचड़ में फंस जाए तो आप देखते हैं उसका पहिया घूम घूम के आगे नहीं बढ़ेगी, रोल नहीं करेगी, पहिया घूमता रहेगा। क्यों? वहाँ Friction खत्म हो जाता है ना। तो होता क्या, जब कोई भी सरफेस पे पहिया घूमता है तो होता क्या है कि अगर पहिया आगे बढ़ रहा है तो यानी कि इधर की ओर एक फ्रिक्श-, जो फ्रिक्शनल फोर्स है वो पहिया को रोके हुए हैं, और आप पहिया को आगे बढ़ा रहे हो तो पहिया वहाँ पे घूम जाएगा। अगर ये Friction रोकेगा नहीं तो पहिया वहाँ पर स्लिप कर जाएगा। जैसे जहाँ पर बर्फ़ की एरिया होती है तो वहाँ पर स-, जो है स्लिप करने लगती है गाड़ी, तो वहाँ गाड़ी चलाने के लिए क्या करना पड़ता है, गाड़ी के जो पहिए, तो ये वाली गाड़ी नहीं चलती, बड़ी गाड़ी होती है, गाड़ी के पहियों में जो है वो बाँध देते हैं वो स-, रस्सी टाइप की या चैन बाँध देते हैं, तो चैन पकड़ती है, ग्रिप बनाती है उसमें, ठीक है, तब गाड़ी चलती है। यानी कि रोल करने के लिए भी Friction चाहिए। तो लिख-, लिखिए रोलिंग Friction। तो जहाँ पर आपने डेफिनेशन लिखी है स्लाइडिंग की, उसी को रोल कह दीजिए। तो लिखिएगा when body rolls on the surface, when the body rolls on a surface, then a friction force acts on it, then the friction force acts on it, this friction is called rolling friction, this friction is called rolling friction. <clears throat> देखिए <clears throat> टॉपिक क्या है, motion along a rough inclined plane. पहले इसका मतलब समझिएगा, हम निका-, हमें निकालना क्या है। कोई बॉडी किसी inclined plane पे रखी है और मूव कर रही है। अब पहले मूव की कंडीशन समझ लीजिएगा। और inclined plane कैसा है, रफ है, खुरदरा है, यानी फ्रिक्शनल फोर्स वहाँ पर एक्ट करेगा। देखिए ध्यान से, अगर आप बॉडी एक सरफेस ऐसे ले लीजिएगा हॉरिजॉन्टल, उसमें कोई बॉडी रखी है, क्या अपनी वेट की वजह से मूव करेगी? उठाइए इसको, मूव करने लगेगी। कब तक नहीं करेगी? पहली बात angle of repose आवे, angle of repose पे क्या कंडीशन होगी, यानी कि स्लाइड नहीं कर रही होगी ना, वो, वो इक्विलिब्रियम कंडीशन में रहेगी, जिसको कहते हैं लिमिटिंग Friction. उसे थोड़ा ज़्यादा कर दीजिए तो स्लाइड करने लगेगी। उसी स्लाइड करने वाली बॉडी का हमको एक्सेलरेशन निकालना है, उसके मोशन के बारे में बात करनी है। यानी कि यहाँ पर जो होगा, जो इंक्लिनेशन एंगल होगा अल्फा, वो ग्रेटर किसके होगा, angle of repose के। थीटा यहाँ पर क्या है, angle of repose है। अब वो बुक में अलग-अलग होता है, थीटा सी मानेंगे, कहीं कुछ मानेंगे, क्योंकि इसके पहले हम थीटा मान चुके हैं इसलिए हम थीटा लिख रहे हैं, ठीक है। यानी बॉडी अगर मूव कर रही है किसी inclined plane के अलांग, वो भी कैसा inclined plane, rough inclined plane, तो जरूरी है उसका इंक्लिनेशन angle of repose से बड़ा हो जाए। अब देखिए हमने क्या किया, ये एक inclined plane है और इसका एंगल ऑफ इंक्लिनेशन जो है वो अल्फा है, यानी angle of repose से बड़ा है, ठीक है। हमने बताया थीटा अल्फा वो कुछ भी मान सकते हो। अब यहाँ पर एक बॉडी रखी हुई है और ये इस बॉडी का वेट नीचे की ओर एक्ट कर रहा है और ये सरफेस का रिएक्शन फोर्स एक्ट कर रहा है, ये एंगल अल्फा होगा ना, और एम जी का अल्फा से लगा हुआ कंपोनेंट क्या होगा, एम जी कॉस अल्फा, जब अल्फा है तो अल्फा बोलेंगे ना, और इसका डाउनवर्ड जो फोर्स होगा वो एम जी साइन अल्फा। अब बताइए बॉडी नीचे की ओर मूव कर रही है, तो नीचे की ओर मूव कर रही है तो Friction किधर लगेगा, कौन सा Friction लगेगा? यहाँ बॉडी मूव कर रही है ना, तो यहाँ पर kinetic friction फोर्स लगेगा ऊपर की ओर, पक्की बात है। अब देखिए आप ये, ये मान रहे हैं कि एम जी साइन अल्फा की वैल्यू एफ के से ज़्यादा है। हमने कहा था कि बॉडी जब चलने लगती है, मान लिया एम जी साइन अल्फा की वजह से चलने लगती है, तो जैसे चलना नहीं, दो तरीके हैं, अब दो कारण हैं। अगर बॉडी चलने लगे तभी तो Friction लगता है, लेकिन आप इतना फोर्स की ओर लगाते रहें कि Friction को काउंटर कर दें, तो बॉडी एक कांस्टेंट स्पीड से चलती रहेगी। या आप जो फोर्स अप्लाई करें या जो ये एम जी साइन अल्फा हो वो Friction फोर्स से अधिक हो तो बॉडी एक्सेलरेट करना शुरू कर देगी। तो हम ये मान के चल रहे हैं कि डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्सेलरेशन ए है, ठीक है। तो आर किसको बैलेंस कर रहा है, इधर कोई मोशन तो हो नहीं रहा ना, तो यानी आर किसको बैलेंस कर रहा है, R is equal to M G sine alpha, sorry M G cos alpha. अच्छा अब देखिए बॉडी नीचे की ओर मूव कर रही है तो नीचे की ओर फोर्स लग रहा है एम जी साइन अल्फा और ऊपर की ओर लग रहा है एफ के। तो पहले बताइए एम जी साइन अल्फा बड़ा है कि एफ के बड़ा है?
अगर बॉडी मूव कर रही है तो साइन अल्फा बड़ा
तो बॉडी मूव कर ही रही है, तो नेट फोर्स कितना काम कर रहा है? नेट फोर्स काम कर रहा है M G sine alpha minus F K, और ये किसके इक्वल होगा? एम ए के। यही तो ए निकालना है आपको। अब शुरू हो जाओ, M G sine alpha, F K को हम म्यू के इंटू आर लिखते हैं। आर क्या होता है? Reactionary force is equal to M A. हमने कहा था अल्टीमेटली आपके प्रूफ में आर नहीं आना चाहिए, आर को आपको हटाना पड़ेगा। तो आर की वैल्यू क्या लिख देंगे? एम जी कॉस अल्फा। तो M G sine alpha minus mu K into M G cos alpha is equal to M A. दोनों तरफ से एक एम कैंसिल हो जाएगा ना, तो यहाँ क्या बचेगा? G sine alpha minus mu K into G cos alpha is equal to A. तो इस प्रकार से आपका एक्सेलरेशन निकलेगा, ठीक है। तो यानी कि यहाँ से उल्टा चाहे लिख दो, ए इज इक्वल टू यहाँ लिख दो sine alpha minus mu K into cos alpha और बाहर लिख दीजिएगा जी। तो ये आपकी बॉडी का एक्सेलरेशन है, जबकि बॉडी अपने वेट की वजह से नीचे स्लाइड कर रही है, हम कोई अलग से फोर्स अप्लाई नहीं कर रहे हैं। देखिए क्या ज़रूरी है कि अगर बॉडी नीचे स्लाइड कर रही हो तो उस पर एक्सेलरेशन लगे ही?
हमने बताया था कि kinetic friction में होता क्या है कि जैसे बॉडी आपने चलाना शुरू किया और बॉडी चल नहीं रही है, ठीक है, आपने और फोर्स लगाया, एक लिमिटिंग Friction आया जब से जिसमें body just about to slide की कंडीशन हो गई। अब बॉडी स्लाइड करने लगी, जब स्लाइड करने लगी या चलने लगी तो उस पर एक Friction फोर्स लगने लगा, क्या नाम है उसका है, kinetic friction. तो अगर केवल आप उतना फोर्स अप्लाई करिए कि kinetic friction को आप काउंटर कर दीजिए, यानी ख़त्म करने के लिए, तो आप एक कांस्टेंट वेलोसिटी से चलेंगे। तो यहाँ पर एक स्पेशल केस है, एक स्पेशल केस, स्पेशल केस क्या है कि इफ ए जीरो हो जाए, यानी कि बॉडी नीचे की ओर कांस्टेंट स्पीड से चल रही है, यानी बॉडी इज मूविंग, ऐसा हो सकता है ना, body is moving with constant speed, constant speed, body constant speed चल रही है, तो यहाँ पर ए को जीरो कर दो, तो बाइक वन अभी हुआ तो नहीं क्या था कहीं, बाइक क्वेश्चन वन, ए को क्या रख देंगे आप, जीरो, इधर क्या आएगा जी, ब्रैकेट में sine alpha minus mu k into cos alpha. अब जरा इसको कैलकुलेट किया जाए, लॉजिक पकड़ में आया, ए जीरो हमने क्यों किया? देखिए जी की वैल्यू तो जीरो हो नहीं सकती है, तो ये वाला ब्रैकेट जीरो हो जाएगा ना, तो यानी कि क्या आ गया sine alpha minus mu k into cos alpha is equal to zero. तो कॉस को उधर ले जाओ, कॉस इधर ले आओ, तो tan alpha is equal to mu k. तो ये आपका कॉन्सेप्ट आ गया। तो ये
सर जी का क्या
जब कोई चीज़ मल्टीप्लाई में लिखी होती है और उसकी वैल्यू जीरो होती है तो कॉन्सेप्ट क्या होता है, अगर दो नंबर का मल्टीप्लिकेशन जीरो हो रहा है तो या तो ये नंबर जीरो होगा या तो ये नंबर जीरो होगा। नहीं, दो तरीके समझिएगा, यहाँ जी तो जीरो है नहीं, इसलिए इसको जीरो कर दिया गया, ठीक है। दूसरा समझने का तरीका कि जी को इधर हमने ट्रांसफ़र कर दिया, ट्रांसफ़र होता नहीं है, ये नियम ये नहीं है। नियम ये होता है अगर दो चीज़ का मल्टीप्लाई जीरो है तो या तो ए जीरो है या तो बी जीरो है या तो दोनों जीरो है। क्योंकि जी जीरो नहीं होता है हम जानते हैं, इसलिए हम इसकी वैल्यू जीरो लेते हैं, ठीक है। अब देखिए अगला केस है कि motion along rough inclined plane हो तो रहा है, लेकिन अल्फा जो है ना, यानी इंक्लिनेशन ऑफ inclined plane, वो लेस देन है थीटा के। थीटा बोले तो angle of repose. अब बताइए, हमने बताया कि अगर आपने किसी inclined plane में बॉडी रखी, उसको उठाया, angle of repose के नीचे रखोगे तो बॉडी स्लाइड करेगी। Angle of repose जब एंगल आता है वह मिनिमम एंगल होता है जिसमें body just about to slide होती है, ठीक है।
अब देखिए यहाँ का जो इंक्लिनेशन है ना वो angle of repose से कम है, तो बॉडी स्लाइड तो करेगी नहीं। तो अब जरा सावधान, थोड़ा डायग्राम अजीब है, ये हॉरिजॉन्टल है, ध्यान रखिएगा, और ये आपका इंक्लिनेशन है, इसका एंगल ऑफ, इसका हमने क्या माना है, अल्फा, ठीक है, angle of repose से कम है। अब यहाँ पर कोई बॉडी यहाँ पर रखी हुई है, ये बॉडी यहाँ रखी हुई है, पहले तो बॉडी का वेट नीचे की ओर एक्ट कर रहा है, बॉडी का रिएक्शन फोर्स सरफेस के परपेंडिकुलर एक्ट कर रहा है, और ये अल्फा होगा। एमजी का अल्फा से लगा हुआ कंपोनेंट क्या होता है, एमजी, ये आप वेक्टर में पढ़ चुके हैं इसलिए इसमें ज़्यादा कहानी हम नहीं बताएंगे। और नीचे की ओर क्या होगा, एमजी साइन अल्फा। अब ज़रा समझिएगा, आप अगर बॉडी को नीचे खींचना चाहते हैं तो आपको खींचना पड़ेगा, अपने आप बॉडी स्लाइड नहीं होगी, क्योंकि angle of repose वो मिनिमम एंगल होता है जिस पर बॉडी नीचे की ओर खिसकने की कंडीशन में आती है, और यहाँ तो पता चला आपने उससे कम एंगल रखा हुआ है, तो खींचना पड़ेगा ना। अब ये डिपेंड करता है आप पर कि फोर्स किस डायरेक्शन में उसमें लगाएं। जैसे यहाँ पर जो फोर्स दिखाया गया है वो दिखाया गया है अल्फा, हॉरिजॉन्टल से अल्फा एंगल पर, मतलब inclined plane से इस एंगल पे फोर्स लगा दिया, ऐसे हॉरिजॉन्टली ये लगाया गया फोर्स एफ, ठीक है। और एंगल जो माना गया है वो कुछ भी आप ले सकते हैं, जरूरी नहीं है ये हो ना कि आपने मान लिया ये फोर्स लगाया है यहाँ पर, अब थीटा भी आप यूज़ कर रहे हो, अल्फा भी यूज़ कर रहे हो, तो क्या लिख दें इसको, इसको हम फाई लिख दें, ठीक है। ये हमने इस डायरेक्शन में फोर्स को लगाया, फोर्स इधर भी लग सकता है, मतलब अगर प्लेन के अलांग भी इसको खींच सकते हो तो फाई कितना हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो आप सिंपल सी बात है, एफ के दो कंपोनेंट होंगे, एक कंपोनेंट होगा ये देखिए, एक कंपोनेंट होगा इससे लगा हुआ, कितना होगा यहाँ लिखे दे रहे हैं एफ कॉस फाई, और एक इसके परपेंडिकुलर होगा एफ साइन फाई। समझ में आया नहीं आया डायग्राम? डायग्राम समझ में आया भाई? जो फोर्स आप लगा रहे हो ना वो हॉरिजॉन्टल से या इस प्लेन से फाई एंगल बनाते हुए लगा रहे हो, तो एक एफ का कंपोनेंट फाई से लगा हुआ होगा एफ कॉस फाई, और उसके परपेंडिकुलर एफ साइन फाई, और बॉडी किधर स्लाइड करेगी, नीचे की ओर, तो फ्रिक्शनल फोर्स किधर काम करेगा, ऊपर की ओर, kinetic friction होगा ना, और बॉडी नीचे की ओर ए एक्सेलरेशन से एक्सेलरेट हो रही है। डायग्राम क्लियर हो गया। अब हम बॉडी पर फोर्स दिखाते हैं। देखिए इस सरफेस के परपेंडिकुलर फोर्स ऊपर की ओर कितना लग रहा है, R plus F sine phi, वो किसके इक्वल होगा, एम जी कॉस अल्फा। हमको अल्टीमेटली गायब किसको करना पड़ता है, बस आर की वैल्यू निकालनी है आपको, आर को गायब करना है, तो R plus F sine phi is equal to M G cos alpha. तो यहाँ से आर की वैल्यू क्या निकलेगी, M G cos alpha minus F sine phi. ये क्वेश्चन पर हम वन डाले दे रहे हैं, ठीक है। अब देखो इस प्लेन के नीचे की तरफ कितने फोर्स काम कर रहे हैं, अच्छा एक मिनट, इन्होंने बॉडी का फिलहाल ए नहीं माना है, यहाँ पर ए, यहाँ पर डाउनवर्ड ए की वैल्यू क्या मानी है, जीरो, यानी कि बॉडी मूव तो कर रही है लेकिन उस पर कोई एक्सेलरेशन नहीं एक्ट कर रहा है, ठीक है। <clears throat> ए मान भी सकते हो, ए हो भी सकता है। अब बताइए नीचे की ओर कितने फोर्स काम कर रहे हैं, एफ कॉस अल्फा और M G sine alpha, F cos phi और एम जी, ये फाई है प्लस नहीं है, ठीक है, यहाँ प्लस लगा सकते हो। और ऊपर को कितने फोर्स काम कर रहे हैं, अगर ये फोर्स ज़्यादा हो जाएगा तो बॉडी एक्सलीट कर जाएगी, ठीक है। तो बहुत सारे फोर्सेस हैं इसलिए उन्होंने ए की वैल्यू जीरो कर दी, ठीक है। तो दे यानी नीचे फोर्स कितना काम करेगा, F cos phi plus M G sine alpha is equal to F K. चूँकि आपको निकालना क्या यहाँ पर है, आपको अप्लाइड फोर्स निकालना है, एफ की वैल्यू निकालनी है ना। तो एफ की वैल्यू निकालने के लिए आपको पहले तो एफ के यहाँ इसका यूज़ करना पड़ेगा ना। तो एफ के की वैल्यू क्या होती है, F cos phi plus M G sine alpha बराबर एफ के क्या हुआ, म्यू के इंटू आर. आर की वैल्यू आप लिख चुके हैं ऊपर, तो आ गया F cos phi plus M G sine alpha is equal to mu K, और आर की वैल्यू क्या है, M G cos alpha, mathematical calculation में आ रहा है, माइनस एफ साइन फाई। यहाँ तक पहुँचे, इस डायग्राम को रब करेंगे, तो डायग्राम की ज़रूरत अब नहीं है, ठीक है। मतलब जो ये फोर्स आपने अप्लाई किया है ना, वो inclined plane से फाई एंगल पे किया है, ठीक है, inclined plane से। यहाँ एक कंसेप्ट समझ लीजिएगा, हम ये मान रहे हैं कि बॉडी नीचे की ओर स्लिप करने लगी है और उसका एक्सेलरेशन ज़ीरो है। अगर आप ये मान लें कि body just about to slide की कंडीशन में है, तभी यही पूरी कंडीशन आएगी, बस के की जगह क्या यूज़ हो जाएगा, एस, और कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा। जैसे आप अपनी बुक में देखोगे तो वहाँ एस यूज़ किया गया है, उन्होंने कौन सी कंडीशन ली है कि जस्ट अबाउट टू स्लाइड है, ठीक है। हमने कंडीशन क्या ली है कि बॉडी स्लाइडिंग, ठीक है। तो दोनों कंडीशन हो सकती हैं, ठीक है। डायग्राम रब कर दें, डायग्राम की जरूरत अब है नहीं। तो हम के को एस का ही यूज़ करें, हमें मान लेते हैं कि बॉडी स्लाइड कर रही है, हमने इतना फोर्स लगाया है कि बॉडी स्लाइड करना शुरू कर दिया है। अब आपको निकालना क्या है, फोर्स की वैल्यू निकालनी है ना, तो ब्रैकेट को खोलना पड़ेगा, तो खोल दीजिए। देखिए इधर क्या आ रहा है, F cos phi plus M G sine alpha is equal to, ये खुलेगा तो आएगा म्यू के इंटू, एक मिनट जरा आप इधर से लिखेंगे, वो जगह ज़्यादा ले रही है, ये लिख रहे हैं F cos phi plus M G sine alpha is equal to mu K into M G cos alpha minus mu K into F sine phi. अब सिंपल सी बात है, आपको एफ के टर्म एक तरफ करने पड़ेंगे, तो हमने ये वाला एफ का टर्म इधर शिफ्ट कर दिया और एफ यहाँ से ले लिया कॉमन, तो अंदर क्या बचेगा, cos, cos phi plus mu K sine phi, उधर क्या बचेगा, mu K into M G cos alpha minus M G
Cos phi sine
sine alpha. तो यहाँ से हम एम जी कॉमन ले लेंगे, तो अंदर क्या बचेगा, mu K cos alpha minus
cos alpha sine
sine alpha, और इधर क्या हो जाएगा एफ के साथ
cos phi
cos phi plus mu K. पहुंचिए यहाँ तक। अभी म्यू के गड़बड़ कर रहा है ना, क्योंकि म्यू के साइन कॉस के बीच में घुसा हुआ है, तो इसको भी साइन कॉस में कन्वर्ट कर दो। म्यू बराबर टेन थीटा बताया गया था ना, टेन थीटा एस, तो यहाँ टेन, टेन थीटा के आ जाएगा, तो एफ बराबर देखो इधर क्या आएगा एम जी, म्यू के को क्या लिखेंगे टेन थीटा के, static होता तो टेन थीटा एस, चूँकि हमने शुरुआत से इसको ये डायनेमिक माना है इसलिए हमने के मान लिया है।
tan theta
माइनस साइन अल्फा अपान में आएगा ना, ये, ये अपान में आएगा तो आएगा cos phi plus mu K into sine phi. Mu K, sorry mu K को रख दीजिएगा tan theta K, tan theta K into sine phi. अब थोड़ा कैलकुलेट कर लेते हैं, टेन को कन्वर्ट कर दें साइन अपान कॉस में, देखिए शायद कुछ हो जाए। तो एम जी, देखिए ध्यान से डायरेक्ट कर रहा हूँ मैं, साइन थीटा के अपान कॉस थीटा के करोगे, साइन अपान कॉस होगा ना, कॉस एलसीएम लोगे तो कॉस उधर मल्टीप्लाई में आएगा ना, तो ऊपर क्या आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा sine theta K into cos alpha minus cos theta K into sine, यही तो आएगा ना, और अपान में क्या आएगा कॉस थीटा के। सही कहा मैंने, डायरेक्ट कर दिया हमने। अपान देखिए, जब इसको साइन, साइन अपान कॉस करोगे तो इधर क्या आ जाएगा, इधर आएगा cos theta into cos theta K plus sine, एक मिनट, अच्छा कॉस फाई है तो फाई यहाँ भी होगा ऊपर, ऊपर ठीक है,
नहीं कॉस तो अल्फा सर।
अच्छा ये फाई है ना, और plus sine phi into sine theta k, और अपान में क्या है, कॉस थीटा के, इसकी वैल्यू कैंसिल हो जाएगी ना। यहाँ तक पहुँचिए। अब यहाँ पर एक मैथमेटिकल आइडेंटिटी लग रही है, एफ बराबर, देखिए एम जी तो ही है, एम जी, यहाँ पर एक आइडेंटिटी लग रही है sine A cos B minus cos A sine B, sine A minus B का फॉर्मूला लग रहा है ना फॉर्मूला, तो साइन थीटा के माइनस अल्फा, और नीचे लग रहा है cos A cos B plus sine A sine B, cos, cos theta k minus alpha, तो ये आपका फोर्स होगा, ठीक है। तो यहाँ तक पहुँचिएगा, इसके बाद ये समझ में आ गई बात ना। अब ये वैल्यू आपको दे देंगे तो वैल्यू अपने आप न्यूमेरिकल निकल आएगा, लेकिन न्यूमेरिकल में अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आप ये फार्मूला अप्लाई 90% नहीं करेंगे, आप कॉम्पिटेटिव में कर सकते हैं, अदरवाइज प्रोसीजर अप्लाई होगा वहाँ पर, ठीक है। नोट करिए।